हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल kavindrabhaiya। तो आज हम पढ़ेंगे present indefinite tense का निगेटिव का practice exercise। तो चलिए टेंस को देखते हैं। इसमें पहले मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट बता देती हूँ कि अगर present indefinite में निगेटिव आता है तो एक वचनकर्ता के साथ डज का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? डज का प्रयोग करते हैं। और बहुवचनकर्ता के साथ हम डू का प्रयोग करते हैं। तो देखिए, पहला टेंस है मैं यहाँ नहीं रहता हूँ। मैं यहाँ नहीं रहता हूँ। जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया है कि जो मैं है इसमें ये बहुवचन में आता है, तो मैं के संग हमेशा हम डू का प्रयोग करेंगे। present indefinite का निगेटिव हो चाहे इंटरगेटिव हो, तो इसमें हमने सिर्फ निगेटिव का टेंस लिया है तो इसमें हम सिर्फ नॉट ही लगाएंगे। अगर इंटरगेटिव होता तो लगाते। तो मैं का हो जाएगा आई, उसके बाद सहायक क्रिया लगाएंगे तो बहुवचन है तो डू का प्रयोग करेंगे। उसके बाद निगेटिव है यानी कि नकारात्मक वाक्य है तो नॉट का प्रयोग करेंगे। रहना का होता है लिव, कहाँ पर रह रहा है तो यहाँ पर, तो हो जाएगा यहाँ का here. I do not live here. तो दोस्तों, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए अगला देखते हैं दो नंबर टेंस। दो नंबर है तुम मेरी मदद नहीं करते हो। तुम मेरी मदद नहीं करते हो, तो तुम का हो जाएगा यू। उसके बाद यू के संग हम सहायक क्रिया डू का प्रयोग करेंगे। उसके बाद नॉट, या आप डोंट भी कह सकते हैं इसको, या do not भी। उसके बाद मदद करना का हो जाएगा हेल्प, और किसका तो मेरा यानी कि me. You don't help me, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि you do not help me. चलिए अगला देखते हैं तीन नंबर। तीन नंबर है वह स्कूल नहीं जाता है। वह स्कूल नहीं जाता है, तो वह का हो जाएगा ही। ही एक वचन है तो इसमें हम डज का प्रयोग करेंगे। ही डज not, जाना का होता है गो, कहाँ पर तो स्कूल, तो go to school. He doesn't go to school, या इसको आप बोल सकते हैं he does not go to school. चलिए अगला देखते हैं चार नंबर। चार नंबर है वो कहीं और जाता है।
वो कहीं और जाता है तो वो का हो जाएगा ही। और देखिए जैसा कि हमने बताया है कि अगर किसी भी वर्ड में अगर इसका आखिरी लेटर वॉवेल होता है तो इसमें क्या लगता है, ई एस लगता है। तो गो दिया है तो इसके लास्ट में क्या है, वॉवेल है, तो ई एस का हो जाएगा, इसमें ई एस लगेगा तो हो जाएगा ही गोज। उसके बाद कहीं और का होता है समवेयर इल्स, क्या होता है, ही गोज समवेयर इल्स। चलिए अगला देखते हैं पाँच नंबर। पाँच नंबर दिया है तुम कुछ नहीं जानते हो, तुम कुछ नहीं जानते हो, तो तुम का हो जाएगा यू। उसके बाद जानते हो यानी कि इसमें सहायक क्रिया लगेगा डू। उसके बाद नॉट, जानना का होता है नो, और कुछ का हो जाएगा anything, you do not know anything या you don't know anything, दोनों हो सकता है। चलिए अगला देखते हैं छः नंबर। छः नंबर है वो कभी सच नहीं बोलती है या वह कभी सच नहीं बोलती है, तो वह का यानी कि बोलती है, कोई स्त्री है तो हम उस इसके लिए सी का प्रयोग करते हैं। और कभी नहीं का हो जाएगा नेवर, ही नेवर। उसके बाद दिया है इसमें देखिए जैसा कि ये देखिए हमने लगाया है कभी नहीं, अगर हम कभी नहीं का नेवर लगाएंगे तो क्रिया में क्या जोड़ देंगे, एस जोड़ देंगे, क्योंकि एक वचन है, तो इसका हो जाएगा सी नेवर स्पीक, स्पीक्स लगेगा क्योंकि एस जुड़ेगा, स्पीक्स द ट्रूथ। अगर आप अगर नहीं को अलग लगाएंगे यानी कि कभी का होता है इवर और कभी नहीं का होता है नेवर, तो अगर आप कभी नहीं का एक साथ लगाएंगे तो नेवर लगेगा, लेकिन क्रिया में एस जोड़ देंगे। अगर कभी का अलग लगाएंगे और नहीं का अलग लगाएंगे, जैसा कि इवर नॉट लगाएंगे तो क्रिया में एस नहीं जुड़ेगा, बल्कि ये निगेटिव जैसा बनेगा, जैसा कि do does लगाकर बनता है। तो देखिए तो अगर आप अगर कभी नहीं का नेवर लगाते हैं तो यहाँ पर स्पीक्स हो जाएगा, यहाँ पर एस रहेगा क्योंकि एक वचन है तो एस लगेगा। अगर इवर नॉट लगाते हैं तो डू या डज लगाएंगे, तो इसका हो जाएगा she never speaks the truth. चलिए अगला देखते हैं। अगला सात नंबर है मेरा भाई कभी झूठ नहीं बोलता है, मेरा भाई कभी झूठ नहीं बोलता है। देखिए ये भी टेंस हमारा वैसा ही है, कभी नहीं का अगर हम साथ में लगाएंगे तो अगर एक वचन रहता है तो क्रिया में एस लगाएंगे। अगर कभी का हम इवर लगाते हैं, अगर नहीं का नॉट लगाते हैं अलग से, तो हम डू या डज के प्रयोग से बनाएंगे। तो मेरा भाई का हो जाएगा my brother, कभी नहीं का नेवर, झूठ बोलना का होता है टेल एल आई, लेकिन हमने नेवर बनाकर बनाया है, यानी कि हमने नॉट अलग से नहीं लगाया है, तो हम टेल्स लगाएंगे, क्रिया में एस जोड़ेंगे। तो इसका हो जाएगा my brother never tells a lie. चलिए अगला देखते हैं आठ नंबर। आठ नंबर है तुम सुबह छः बजे नहीं उठते हो। तुम सुबह छः बजे नहीं उठते हो। तुम का हो जाएगा यू, उसके बाद यू बहुवचन है तो बहुवचन कर्ता के साथ हम डू का प्रयोग करते हैं, नहीं है तो नॉट लगाएंगे। उठना का होता है गेट अप, कब? तो छः बजे, समय दिया होता है तो हम एट का प्रयोग करते हैं। उसके बाद छः बजे का हो जाएगा सिक्स ओ क्लॉक, कब? तो सुबह में, तो हो जाएगा in the morning. You do not get up at six o'clock in the morning. चलिए अगला देखते हैं नौ नंबर। नौ नंबर दिया है तुम अच्छे से काम नहीं करते हो। तुम अच्छे से काम नहीं करते हो। तुम का हो जाएगा यू, यू के संग हम डू का प्रयोग करते हैं, नहीं का हो जाएगा नॉट, या आप डोंट भी लगा सकते हैं या do not भी लगा सकते हैं। उसके बाद काम का होता है वर्क और अच्छे से नहीं का होता है वेल या properly. You don't work well या प्रॉपरली, यानी कि अच्छे से। चलिए अगला देखते हैं दस नंबर। दस नंबर है बच्चे नहीं पढ़ते हैं। बच्चे नहीं पढ़ते हैं तो बच्चे का हो जाएगा चिल्ड्रेन। चिल्ड्रेन बहुवचन है, यानी कि बच्चे का है, यानी कि बहुत सारे बच्चे हैं तो हम डू का प्रयोग करेंगे। उसके बाद नहीं दिया है तो नॉट लगाएंगे। पढ़ना का होता है read, children do not read. चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है वे लोग काम नहीं करते हैं। वे लोग काम नहीं करते हैं तो देखिए दोस्तों वे लोग का हो जाएगा दे। उसके बाद बहुवचन है तो किसका प्रयोग करेंगे? तो डू का प्रयोग करेंगे। नहीं दिया है तो नॉट लगाएंगे। काम का हो जाएगा work, they do not work. चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ। मैं तुमसे प्यार नहीं करता हूँ तो मैं का हो जाएगा आई। आई के संग हम डू का प्रयोग करते हैं, नहीं दिया है तो नॉट लगाएंगे। और प्यार का होता है लव, और किससे तो कह रहा है तुमसे, तो तुमसे का हो जाएगा you. I don't love you या I do not love you. चलिए अगला देखते हैं तेरह नंबर। तेरह नंबर है वो हमेशा झूठ बोलती है। वो हमेशा झूठ बोलती है, तो वो या वह दोनों बात एक ही होता है। तो यानी कि बोलती है यानी किसी स्त्री को कह रहा है, तो हम किसका प्रयोग करेंगे, तो सी का प्रयोग करेंगे। चलिए अगला देखते हैं, सी लगाएंगे। उसके बाद हमेशा का होता है ऑलवेज, झूठ बोलना का होता है टेल एल आई, लेकिन एक वचन है तो एस जोड़ देंगे। He always tells a लाई। इसमें ना ही निगेटिव है ना ही इंट्रोगेटिव है। चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया है वो तुमसे प्यार नहीं करती है। वो तुमसे प्यार नहीं करती है, तो देखिए लड़की है तो हम सी का प्रयोग करेंगे। उसके बाद एक वचन है तो डज लगाएंगे, नहीं दिया है तो not. Love, प्यार का हो जाएगा लव, तुमसे का हो जाएगा you. She does not love you. तो दोस्तों हमने इसमें इतना ही टेंस लिया था, तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों।